हाँ जी बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं training एंड development. जो training and development interrelated concept है, किसकी training किसकी development, एम्प्लॉय की, यानी training एंड development दोनों कंसेप्ट किसके ऊपर किसके लिए है, एम्प्लॉय के लिए। Basically training is a part of development, यानी training एक नैरो कंसेप्ट है, development जो है एक वाइडर कंसेप्ट है। ठीक है, कैसे training में, हाँ, training होती क्या है, बेसिकली development का पार्ट है training. Training का मतलब क्या होता है बच्चों, training का मतलब होता है equipping the, equipping the employ, यानी एम्प्लॉय को वो चीज़ सिखाना, बतलाना कि भैया जो तेरे को जॉब दी गई है वो कैसे की जाए, जिससे कि उसको, उसको रिक्वायर्ड स्किल्स आ जाएं उस जॉब को करने के लिए। ठीक है बच्चों, तो training क्या है, एम्प्लॉय को बताना, सिखाना और उसको स्किल प्रोवाइड, स्किल सिखाना, प्रोवाइड करना, जिससे कि वो जॉब बेटर तरीके से कर पाए, अच्छी तरह से कर पाए, कोई दिक्कत ना आए उसे जॉब करने में। ठीक है बच्चों, अगर मैं बात करूं development को, development is a wider concept, it covers the training, यानी training उसका एक छोटा सा पार्ट है। Development मीन्स ओवरऑल ग्रोथ, उसकी ओवरऑल ग्रोथ होना, यानी कि उसकी पर्सनल development में सिर्फ सिखाया नहीं जाता, साथ में उसको बताया जाता है कि प्रॉब्लम हैंडलिंग कैसे होगी, अगर हमें कोई प्रॉब्लम आ जाए आप कैसे उसे हैंडल करोगे, पॉजिटिव, अगर आपको कोई चीज़ नहीं आती तब भी आपको पॉजिटिव रहना है, आपका पर्सनैलिटी ये कैसे डेवलप होगी, आपको कम्युनिकेट कैसे करना है, आप अपने कैरियर में आगे कैसे बढ़ सकते हो, आपकी प्रमोशन कैसे हो सकती है, आपको वो पॉजिटिव कैसे रहना है जो है, जब, अ, बुरी सिचुएशन आएगी, डिसीजन मेकिंग कैसे लेनी है, जहाँ पे डिसीजन मेकिंग आएगी विदाउट, अ, अ, कब आपको खुद डिसीजन लेना है, कब आपको अपने सुपीरियर से मिलवाना है, यानी कि development में अपने सुपीरियर से मिलवाना, सबॉर्डिनेट से कैसे डील करना है, ये सब चीज़ें development होती है। कैसे आपको अपने कैरियर में आगे बढ़ना है, कैसे प्रमोशन लेनी है, ये सब development का पार्ट है। यानी development refers to overall growth of the employee. तो इससे बच्चों मैंने आपको पहले भी कहा, development is a wider concept and it includes training, यानी training is a part, यानी सिर्फ एक वहाँ पर training एक नैरो कंसेप्ट है, उसमें सिर्फ जॉब के बारे में बताया जाता है कि जॉब कैसे करनी है, लेकिन development तो पूरा चीज़ है कि आप अपने कैरियर को आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, आप अपनी अपनी पर्सनैलिटी को कैसे बढ़ा सकते हैं, आप अपने सुपीरियर को कैसे डील करेंगे, अपने सबॉर्डिनेट को कैसे डील करेंगे, ग्रीवेंस प्रोसीजर कैसे होंगे, कोई चीज़, अ, क्या कहते हैं, कोई चीज़ अगर आप मुश्किलों में फंस जाए तो आप उसे कैसे करोगे। ठीक है, ये सारी चीज़ development है बच्चों। आगे चलते हैं। अब ये benefits of training and development, कि भैया training एंड development के क्या बेनिफिट्स हैं। सीधी सी बात है बच्चों, training एंड development के क्या बेनिफिट्स हैं, दोनों के लिए बेनिफिशियल है। किनके लिए? ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिशियल है, एम्प्लॉयज़ के लिए भी बेनिफिशियल है। एम्प्लॉय सबसे पहले करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए कैसे ए हेल्पफुल है, रिड्यूस लर्निंग टाइम। जो एम्प्लॉयज़ ट्रेंड और डेवलप, training ट्रेंड होते हैं उनको कोई भी नई चीज़ सीखने के लिए कम टाइम लगता है।
फॉर एग्जांपल उन्होंने एक स्किल सीखी, जैसे कोई नई नई मशीन आ गई, वो पहले से ट्रेंड है तो उस मशीन को ऑपरेट करना उन्हें जल्दी से आएगा, उन मशीन पे एक फटाफट गुड्स बनाना जल्दी से आएगा और वो आराम से उस अडेप्ट हो जाएंगे न्यू टेक्नोलॉजी पे, न्यू मशीन पे, न्यू वर्क इन्वायरमेंट पे। तो जो लोग ट्रेंड होते हैं उन वो हर जगह कोई भी इक्विपमेंट, कोई भी रिसोर्स यूज़ करने में ज़्यादा जल्दी सीख जाते हैं और कोई कहीं किसी भी जॉब पे जल्दी से अडेप्ट हो जाते हैं और जल्दी से फिक्स हो जाते हैं। आगे चलते हैं जो बेटर परफॉर्मेंस। ऑब्वियसली जो वर्कर ट्रेंड होता है उन्हें पता होता है कौन सा रॉ मटेरियल कैसे यूज़ करना है, कौन सी मशीन कैसे यूज़ करनी है, तो ऑब्वियसली कोई वेस्टेज नहीं होती, नो वेस्टेज। बेटर परफॉर्मेंस मतलब नो वेस्टेज, क्योंकि वो ट्रेंड होते हैं, उन्हें पता होता है कितना कितना रॉ मटेरियल यूज़ करना है, कितने घंटे में टाइम वर्क हो जाना चाहिए लेबर, और कितना खर्चे आने चाहिए। तो जब ट्रेंड होते हैं वर्कर तो उनकी बेटर परफॉर्मेंस होती है, क्योंकि कोई वेस्टेज नहीं होती, नो वेस्टेज। तो जब वेस्टेज नहीं होगी तो वो अच्छा परफॉर्म करेंगे। उनको पता है कि रॉ मटेरियल कितना यूज़ करना है, एक यूनिट को बनाने के लिए दस के जी ही चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए, कितने घंटे लगने हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसमें आप एक और पॉइंट ऐड कर सकते हैं, लो कॉस्ट, क्योंकि जब हमारी कहते हैं ट्रेन वर्कर होंगे तो उन्हें पता है वेस्टेज नहीं होगी, तो वेस्टेज नहीं होगी तो आपकी कॉस्ट भी लो आएगी। एक है बच्चों next is attitude formation. Training and development में हम एम्प्लॉय का एटीट्यूड फॉर्म करते हैं, उन्हें बताते हैं कि आपको हमेशा कैसे पॉजिटिव रखना है, कि अगर आपकी वर्स्ट सिचुएशन भी आ गई तब भी आपको पॉजिटिव रखना है। क्योंकि बंदा अगर आपको मान लो किसी चीज़ की स्किल नहीं आती, लेकिन आपकी training एंड development से आपको नॉलेज आ जाती है कि भैया कैसे इस सिचुएशन को डील करना है, कैसे मैं अपनी ये नॉलेज बढ़ा सकता हूँ, स्किल बढ़ा सकता हूँ और उसको उस सिचुएशन को भी ओवरकम आ सकता हूँ। तो attitude formation, training and development से हमें एटीट्यूड होता है, पॉजिटिव एटीट्यूड आता है कि हमें चाहे जितनी भी वर्स्ट सिचुएशन आ जाए, चाहे जितना भी कैसा भी कुछ हो जाए, हमें अपने पॉजिटिव रहना है, हमें अपने उसको नॉलेज गैदर करके हम उसको ओवरकम आ सकते हैं और बेटर कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। This is benefits to the organisation. क्या क्या चीज़ें? रिड्यूस लर्निंग टाइम, जो बंदा ट्रेंड होता है वो कोई भी नई सिचुएशन, नई जॉब, नई नई क्या कहते हैं, कोई भी कैसी भी सिचुएशन आ जाए वो उसको अ, अ, कोई टेक्नोलॉजी चेंज हो जाए वो उसको फटाफट लर्न करके वो अडेप्ट कर लेते हैं। रिड्यूस बेटर परफॉर्मेंस, जो बंदे ट्रेंड होते हैं उनकी परफॉर्मेंस भी बेटर रहती है। क्यों? क्योंकि वो कोई वेस्टेज नहीं करते, क्योंकि उ-, उन्हें पता होता है कितना रॉ मटेरियल यूज़ करना है, कितना टाइम में होना चाहिए, कितने खर्चे आने चाहिए, तो वेस्टेज भी कम से कम आएगी। एटीट्यूड, पॉजिटिव एटीट्यूड हेल्प करता है कि वर्स्ट सिचुएशन में कैसे हमें उसको डिसीजन लेनी है, कैसे हमें उसे ओवरकम आना है। ऑब्वियसली जब हम वेस्टेज नहीं होगी, परफॉर्मेंस अच्छी होगी, तो कॉस्ट तो हमारी लो आएगी। अब आ जाइए बच्चों टू एम्प्लॉयज़, बेनिफिट्स और training and development employees को क्या होते हैं? मोर अर्निंग। ऑब्वियसली जो वर्कर ट्रेंड होते हैं, जिनको स्किल्स ज़्यादा अच्छी तरह आती है, उनको फटाफट वो उनकी परफॉर्मेंस अप्रेजल में भी वो अच्छा परफॉर्म करते हैं और उनकी जैसे जैसे परफॉर्मेंस अप्रेजल में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो उनकी प्रमोशन होती रहती है और प्रमोशन होती रहती है तो अर्निंग्स भी उनकी बढ़ती जाती है। यानी जो ट्रेंड एम्प्लॉयड होते हैं वो अर्न ज़्यादा करते हैं as compare to untrained employee, क्योंकि because उनको जब उनका परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है तो वो बेटर परफॉर्म करके आते हैं और परफॉर्मेंस अप्रेजल में जब अच्छा आता है तो ऑब्वियसली उनकी प्रमोशन होती है और पे स्केल भी बढ़ता है। बेटर कैरियर ऑप्शन, जो, जो ट्रेन एंड ऑपरेट, अ, जो उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट जगह पर training ले रखी होती है, development हो रखी होती है, उनके लिए कोई जॉब की कमी नहीं होती। अगर मान लो उन्हें एक, एक जॉब, अ, क्या कहते हैं, अ, छोड़ी उन्होंने, तो उनके पास कई मल्टीपल ऑप्शंस हैं, क्योंकि उन्होंने ट्रेन, उन्होंने कई जॉब्स पे कई जगह पे काम कर रखा है, तो एक तरह की जॉब नहीं मिली तो उन्हें दूसरी तरह की जॉब मिल जाएगी, तो उनके कैरियर ऑप्शंस हैं। यानी कि अगर मान लो एक जॉब चली भी गई कोई दिक्कत नहीं हमारे लिए, तो, अ, कई तरह की जॉब्स हैं, हम ये नहीं करेंगे तो वो कर लेंगे। तो जो लोग ट्रेन एंड एम्प्लॉयड होते हैं उनको कैरियर में भी कोई दिक्कत नहीं आती, वो डिफरेंट डिफरेंट तरह की जॉब कर सकते हैं। एक जॉब चली गई दूसरी जॉब पकड़ लेंगे, तीसरी चले गए, क्योंकि वो मल्टीपल स्किल्ड हो चुके हैं। फिर है बच्चों लेस चांस ऑफ एक्सीडेंट। खासतौर से आपने देखा है आजकल क्या हो रहा है, पहले तो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री होती थी, आजकल कैपिटल इंडस्ट्री इंटेंसिव इंडस्ट्रीज हो गई है। कैपिटल मतलब हर काम मशीनों से होता है, जो हर काम मशीनों से होता है तो, अ, बड़ी सोफिस्टिकेटेड मशीन्स हैं, उनको आपको ढंग से चलाना आना चाहिए। नहीं तो पुराने ज़माने में जब वर्कर ट्रेन नहीं होते थे तो उनका किसी का इंजरी हो जाती थी, किसी, अ, कोई हैंडीकैप हो जाता था। अगर, लेकिन अगर वर्कर ट्रेंड है, उसे पता है कि मुझे किस तरह से मशीन को ऑपरेट करना है, किस तरह क्या कॉशंस रखनी है, तो चांसेस ऑफ तो उसे training पूरी तरह दी गई है मशीन चलाने की, क्या क्या कॉशंस रखनी है मशीन चलाते वक्त, क्या क्या सावधानी रखनी है, अगर वो सारी चीज़ें सावधानी रखेगा तो एक्सीडेंट होने के भी चांसेस है। इसके अलावा ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए फ़ायदा है, क्योंकि जब वर्कर को चोट लग जाती थी तो वर्कर को देना पड़ता था, कंपनसेशन देनी पड़ती थी और भी उसका इलाज कराना पड़ता था। अगर वर्कर ट्रेंड होगा तो एक्सीडेंट भी कम होगा, तो ऑर्गेनाइजेशन की कॉस्ट बचेगी। अब आ जाते हैं जो टेक्निक्स ऑफ training, worker को training कैसे दी जाती है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर केस स्टडी बनती बनती है। टेक्निक्स ऑफ training बच्चों दो तरह की टेक्निक्स होती है training की, एक होती है ऑन the job training और एक होती है off the job training. On the job training का मतलब होता है कि जॉब पे काम करते हुए उसको लर्न करना, उसको उसे सिखाना। इसे बच्चों very important. On the job training को हम क्या बोलते हैं, learning while doing. Learning while doing, काम करते वक्त सीखना, काम करते वक्त सीखना is on the job training. और बच्चों एक होती है ऑफ the job training, यानी कि काम करने से पहले, जॉब करने से पहले ही उसको सिखाना, that is off the job training. इसे बोलते हैं learning before doing, learning before doing, सीखना बिफोर करने से पहले। तो याद रखना बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। On the job learning while doing, off the job learning before doing. ठीक है बच्चों, अब जो ऑन the job जो है training, इसके अंदर मैंने आपको बताया कि हम काम करते करते हमें वर्कर को सिखाया जाता है। जो इसके अंदर सिखाने के तरीके हैं वो है टेक्निक्स और training तीन है, और ऑफ the job में एक ही है vestibule training, very very important, बहुत बार आ चुका है पेपर में ये। अगर हम बात करें ऑन the job training की तो तीन होती है बच्चों इसमें। अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम, अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम में क्या होता है, ये जनरली ना स्किल्ड, जो, जो स्किल्ड काम के लिए सिखाई जाती है। मान लो आपको जो अनस्किल्ड वर्कर है उसको एक स्किल्ड वर्कर के अंडर के साथ रखा जाता है और उसका काम होता है उसे ऑब्जर्व करना, थोड़ी बहुत हेल्प कर देना और, और उसको दे-, उसको ऑब्जर्व करके पूरी तरह अच्छी तरह देखना वो क्या काम कर रहा है, और एक पर्टिकुलर training पीरियड में वो उसके साथ रहता है, ठीक है। अनस्किल्ड वर्कर स्किल्ड वर्कर के साथ रहता है, जिसे वो जो स्किल्ड वर्कर को मास्टर वर्कर भी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा ये, ये किन तरह के, अ, कामों में होता है बच्चों, जैसे इलेक्ट्रीशियन हो गया, कारपेंटर हो गया, प्लम्बर हो गया, इन टाइप ऑफ कामों में ये अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम होता है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आपके घरों में आपने इलेक्ट्रीशियन बुलाया होगा, तो जो मेन हेड इलेक्ट्रीशियन होता है काम वही करता है, लेकिन साथ में उसका एक असिस्टेंट भी होता है। वो असिस्टेंट क्या होता है, एक्चुअली वो अप्रेंटिसशिप कर रहा होता है। उसका काम वो जो आपने देखा होगा, देखना खास तौर से वो देख रहा होगा कि जो हेड इलेक्ट्रीशियन कैसे तारे जोड़ रहा है, कैसे वो देख रहा है पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट कौन से हैं, कैसे देख रहा है कहाँ से कनेक्शन चेक कर रहा है, कहाँ से, अ, आपका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन नहीं आ रहा। और वो जो, अ, अनस्किल्ड वर्कर होता है उसे अच्छी तरह देख रहा होता है, यहाँ से तो कहता है हाँ भाई पकड़ाइयो भाई, क्या कहते हैं हम पाना, वो पेचकस पकड़ा, ये पकड़ा, वो पकड़ा, ठीक है। मेन उसका काम होता है सुपरवाइज करना, तो देखना, अच्छी तरह देखना, सीखना कि कैसे क्या क्या हो रहा है। जब वो ट्रेन हो जाता है फिर वो अपना खुद का काम करने लग जाता है, ठीक है। दूसरा है बच्चों इंटर्नशिप। इंटर्नशिप में क्या होता है, इंटर्नशिप में ये जनरली क्या कहते हैं, यहाँ पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स होते हैं इंटर्नशिप में। इंटर्नशिप में एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स होते हैं। इंटर्नशिप में एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के साथ ये ट्र-, अ, टाई अप करते हैं बड़ी-बड़ी कंपनीज के, के साथ, बड़ी-बड़ी कंपनीज के training सेंटर्स होते हैं। तो एजुकेशन इंस्टीट्यूट में उन्होंने थ्योरी सीखी हुई है, जैसे आपने एमबीए कर रहे हो, एमबीए करके आईआईएम से, उन्होंने वहाँ पे आपको थ्योरी तो सिखा दी काम कैसे करना है, लेकिन साथ-साथ आईआईएम ने भी अपना टाई अप कर रखा है बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ, और बड़ी-बड़ी कंपनीज के training सेंटर्स होते हैं। तो जो training सेंटर्स होते हैं वहाँ पे ये इन लोगों को, अ, जो, जो, अ, अ, जो कंपनीज होती हैं वो अपने बुलाती हैं इन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, जो लोग, अ, क्या कहते हैं जिनमें टैलेंट है, जिनमें इंटेलिजेंट है, उनको बुलाती है और उनको बुलाती है हमारे training सेंटर में सीखे, यानी कि लर्निंग उनको बुलाया जाता है कि आपने थ्योरी तो कर ली, अब उस थ्योरी को यहाँ प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो इंटर्नशिप में क्या होता है, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स और ट्रे-, और जो बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेट्स हैं उनके training, उनमें टाई अप होता है, एजुकेशन इंस्टीट्यूट से training सेंटर्स में बुलाया जाता है।
और उन्हें कहा जाता है कि आपने जो थ्योरी सीखी है अब यहाँ पे प्रैक्टिस कीजिए। यानी इंटर्नशिप में क्या होता है, बंदे ने जो थ्योरी सीखी होती है उसको प्रैक्टिस करा जाता है training centres of big companies में। तो इस तरह से वो और लर्न करता है, ठीक है। और उसके बदले में उन्हें क्या मिलता है, स्टिपेंड मिलता है, S T I P E N D, stipend. यानी कि एक तरह से उसको एक थोड़ा सा स्टाइपेंड सैलरी नहीं होती, बहुत थोड़ा सा अमाउंट होता है, क्योंकि सैलरी में तो काफ़ी बिग अमाउंट होता है, ताकि उसे ये ना लगे, क्योंकि उसे काम भी करवा रहे होते हैं, वह जो, जो उसका जो बंदा सीख रहा होता है उस बंदे से काम भी करा रहे होते हैं और सिखा भी रहे होते हैं, तो उसे एक छोटा मोटा अमाउंट देते हैं, स्टाइपेंड, जैसे हम स्टाइपेंड बोलते हैं, ताकि उसे कहे कि हम तेरे को काम भी करा रहे हैं, थोड़ा सा पैसा भी दे दिया, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड स्टाइपेंड। और आपने ये भी सी ए वाले भी करते हैं, सी ए में भी जो साथ साथ लर्न कर रहे होते हैं जो थ्योरी, वो सी ए के अंडर सीख रहे होते हैं, वो एक तरह से उनका training ग्राउंड भी बन जाता है और उनको उसके बदले में स्टाइपेंड मिलते हैं। सी ए में तीन साल की होती है। एम बी वाले भी करते हैं इंटर्नशिप, तो उनको जो एक टाइम दिया जाता है कि आप बड़ी बड़ी कंपनीज में सीखिए या सी ए अपने सी ए के अंडर सीखते हैं। फिर वो जो तीसरा है आपका इंडक्शन और ओरिएंटेशन प्रोग्राम। इंडक्शन और ओरिएंटेशन प्रोग्राम की बात करें तो ये तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जब कोई कंपनी, ए, कोई एम्प्लॉय कंपनी में आता है तो उसको सुपर अपने एम्प्लॉय अपने सु-, अ, कहते हैं सुपरवाइज, सुपर, अ, सुप-, सुपीरियर से मिलवाया जाता है कि उनको कैसे डील करना है, किसी की ईगो हर्ट नहीं करनी, कैसे अपने क-, अ, सबॉर्डिनेट्स को आपको डील करना है, कैसे आपको अपने कलीग से बात करना है, सबको फैमिलराइज करा दिया जाता है। सारे, अ, मटेरियल, सारे रिसोर्सेज कहाँ मिलेंगे आपको, सारे चीज़ें उन सबसे ये फैमिलियर कराया जाता है ताकि उसे कोई हिच ना आए, उसे कोई, अ, झिझक ना हो, वो आराम से वो हैंडल कर सके। उसे बता दिया जाता है प्लेस कि कहाँ आपको बैठना है, कहाँ पे आपको मैन मटेरियल लेबर मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें सिखा दी जाती है, ठीक है। उसके बाद आ जाइए आप नेक्स्ट बच्चों, next is off the job training, जिसे लर्निंग बिफोर डूइंग कहते हैं। इसके अंदर सिर्फ एक ही है और बहुत इंपॉर्टेंट है, वेस्टिबल training. बच्चों होता क्या है, ये ना आपके स्कूल्स होते हैं एक तरह से, वेस्टिबल training होते हैं, स्कूल्स होते हैं। यहाँ पे आपका डमी मॉडल क्रिएट किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन का, dummy model of the organisation create किया जाता है। वहाँ पे जिस तरह से for example dummy model of the organisation create किया, जहाँ पे उसने काम करना है। अब जनरली ये वहाँ पे होता है जो जैसे मशीन्स हैं और इक्विपमेंट्स हैं जो बहुत सोफिस्टिकेटेड है, अगर उनको सही तरह से यूज़ नहीं किया गया तो वो ख़राब हो जाएंगी और हमारा कंपनी का काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि पहले एम्प्लॉयज़ को अच्छी तरह से उनको समझाना कि भैया ये कैसे मशीनें चलेंगी, ये सोफिस्टिकेटेड मशीन कैसे चलेंगी, इनका यूज़ कैसे होगा। तो एक डमी मॉडल क्रिएट किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन का, वहाँ पूरा वर्क इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है और व-, वहाँ पे वर्कर को एक तरह से training दी जाती है कि, कि भैया इन इक्विपमेंट्स को, इन मशीन्स को कैसे चलेगा, थोड़े through videos, through coachings, through वो उनको वीडियोस दिखा के, वहाँ की, वहाँ पे मशीनें चला के और उनके ऊपर खुद डमी मॉडल्स पे, डमी मॉडल्स पे चला के उनको सिखाया जाता है। उसके बाद जब वो सीख जाते हैं, उसके बाद एक्चुअल वर्क प्लेस पे वो काम करना शुरू करते हैं, ताकि इससे कोई एक्सीडेंट ना हो, वो अच्छी तरह से यूज़ कर सके, कोई रिसोर्सेज वेस्ट ना हो, कोई कोई आ, कहते हैं मशीनरी डैमेज ना हो जाए, तो इसलिए ऐसा किया जाता है। तो वेस्टिब्यूलर training में क्या होता है, dummy model of the organisation create किया जाता है, वहाँ पे एम्प्लॉयज़ को ओ, सिखाया जाता है थ्रू वीडियोस, थ्रू कोचिंग और थ्रू उन जो डमी मॉडल्स पे काम करके। इसका एक बहुत ही एग्जांपल है, अकाउंट्स में भी ऐसे होता है। सबसे पहले अकाउंट्स में जो मेन बुक्स ओरिजिनल एंट्री होती है उसको कराने से पहले एक रजिस्टर बनाया जाता है, रफ रजिस्टर बनाए जाते हैं, उस पर उनकी प्रैक्टिस कराई जाती है अकाउंटेंट्स की कि भैया पहले आप प्रैक्टिस कीजिए, जब उन्हें अच्छी तरह अकाउंट्स आ जाता है फिर उन्हें बुक्स ओरिजिनल एंट्री दी जाती है ताकि वो ख़राब ना हो जाए। तो जो ये हमने खत्म कर लिया training एंड development, उसके साथ हमारी स्टाफिंग भी खत्म हो गई है बच्चों, और मुझे उम्मीद है कि आप बहुत अच्छा कर रहे होंगे। ये अक्टूबर मिड आने वाला है और हम अक्टूबर में और अगले दो चैप्टर भी खत्म करेंगे और फिर हमारे रह जाएंगे तीन चैप्टर, वो हम नवंबर में खत्म करेंगे और नवंबर तक हमारा कोर्स खत्म हो जाएगा। इस तरह से अगर आप।